आप देख रहे हैं TNB.
गंगा नदी हिंदू धर्म के लोगों के लिए पाप नाशनी गंगा के रूप में जानी जाती है। ऐसा कहा जाता है कि गंगा में स्नान करने से सारे पाप धुल जाते हैं। इसीलिए किसी किसी खास दिन पर हिंदू धर्म के लोग गंगा में स्नान करते हैं। दूसरी तरफ कितने लोगों के लिए गंगा पानी का स्रोत है और इसके जरिए वो बहुत सारा काम करते हैं। ऐसे में एक खबर सामने आ रही है कि कहीं गंगा के पानी में भी तो Corona Virus नहीं। तो आइए जानते हैं कि इस बात के पीछे कितनी सच्चाई है। अभी हाल ही फिलहाल की बात है जब कोरोना संक्रमण दर बहुत ज़्यादा था। उस वक्त इतनी मौतें हो रही थी कि शमशान में जगह नहीं थी लाशों को जलाने के लिए। लोग अंतिम संस्कार के खर्च के वजह से लाशों को गंगा में बहाने लगे थे। उस वक्त काफ़ी भयानक तस्वीरें सामने आ रही थी, जब गंगा में जहां देखो वहां तैरती हुई लाशों का ढेर लगा हुआ था। इस स्थिति को देखते हुए सरकार ने शवों को गंगा में फेंकने पर रोक लगा दी थी। जो ऐसा करता उसके ऊपर उचित कार्रवाई करने का निर्देश जारी कर दिया था। तब जाकर यह सिलसिला थोड़ा ठहर गया, लेकिन अब यह मुद्दा वैज्ञानिकों के लिए चिंता का विषय बनते नजर आ रहा है। उनके हिसाब से जिस तरह से कोरोना संक्रमित लोगों की लाशों को गंगा में बहाया गया था, उससे कहीं गंगा का पानी दूषित तो नहीं हो गया, गंगा के पानी में कहीं Corona Virus तो नहीं है। इसको लेकर अब वैज्ञानिकों की एक टीम जांच में जुट चुकी है। इसके चलते लखनऊ स्थित भारतीय विषविज्ञान अनुसंधान संस्थान ने कन्नौज से पटना के बीच तेरह जगहों से सैंपल इकट्ठे किए हैं। सरोज बारिक कहते हैं कि शोध के दौरान पानी में मौजूद आरएनए वायरस को निकाला जाएगा और आरटीपीसीआर जांच की जाएगी। इसके साथ ही आगे के प्रोसेस के लिए आज से ही सैंपल इकट्ठा करने का काम शुरू हो चुका है। इसके साथ ही आपको बता दें कि इस पर जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि उत्तर प्रदेश और बिहार में कुछ हिस्सों में गंगा नदी में शव फेंके जाने की रिपोर्ट के बाद नदी के जल को प्रदूषित होने से रोकने के लिए हालात पर नजर रखी जा रही है, ताकि जल्द से जल्द कुछ चीज़ों का पता लगाया जा सके। अब तो वक्त के साथ ही पता चलेगा कि क्या गंगा का पानी सच में Corona Virus से प्रदूषित हो चुका है या नहीं। तब तक के लिए देश और दुनिया से जुड़ी सारी अपडेट्स के लिए टीएनबी के साथ बने रहें। हमारे नए अपडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें। साथ ही आप हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।